नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सक्सेस स्टेप्स के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, जैसा कि स्क्रीन पर आपको देख पा रहा है बड़े अक्षरों में नीति आयोग का पुनर्गठन। तो हाँ दोस्तों, इसी के बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, इसी के बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे नीति आयोग के पुनर्गठन के बारे में। तो दोस्तों, हाल ही में नई लोकसभा के गठन के बाद नीति आयोग यानी जो योजना आयोग के के स्थान पर नीति आयोग का गठन किया गया था केंद्र सरकार के द्वारा, उसी का नीति आयोग का हाल ही में नई गवर्नमेंट के द्वारा यानी मोदी गवर्नमेंट के द्वारा इसका पुनर्गठन किया गया है। तो इस वीडियो में हम संपूर्ण जानकारी प्राप्त करेंगे नीति आयोग के पुनर्गठन के बारे में कि नीति आयोग में किसको किसको क्या क्या पद दिया गया है। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए, अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगे तो इस पर एक लाइक तो आप ज़रूर कर दीजिएगा। इसके साथ दोस्तों, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट करते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आपको दिख पा रहा है, हाल ही में केंद्र सरकार ने नीति आयोग का पुनर्गठन को मंजूरी दे दी है। तो दोस्तों, हाल ही में जो केंद्र सरकार हाल ही में बनी है, भाजपा की गवर्नमेंट बनी है, मोदी सरकार की गवर्नमेंट बनी है, तो दोस्तों उन्हीं के द्वारा मोदी, हमारे जो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी है कि कैबिनेट के द्वारा दोस्तों हाल ही में नीति आयोग का पुनर्गठन किया गया है। तो दोस्तों यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे कि नीति आयोग का जो पुनर्गठन किया गया है उसमें किसको किसको कौन कौन सा पद दिया गया है। तो आइए देख लेते हैं। सबसे पहले अगर हम अध्यक्ष की बात करें तो अध्यक्ष तो दोस्तों जैसा ही आप सभी को पता प्रधानमंत्री होते हैं नीति आयोग के अध्यक्ष। उसके बाद अगर हम उपाध्यक्ष की बात करें तो राजीव कुमार को उनके पद पे बनाए रखा गया। इससे पहले भी राजीव कुमार उपाध्यक्ष थे नीति आयोग के। उसके बाद दोस्तों पूर्णकालिक सदस्य की बात करें तो पूर्णकालिक सदस्यों में कौन कौन रखे गए हैं? वी के सारस्वत, उसके बाद प्रोफेसर रमेश चंद्र, उसके बाद डॉक्टर वी के पाल को, ये सभी तीन लोग दोस्तों कौन है? तो पूर्णकालिक सदस्य के रूप में नीति आयोग के रखे गए हैं अगले पाँच साल तक के लिए। उसके बाद दोस्तों पदेन सदस्यों की बात करें या एक्स ऑफिसर मेंबर्स की बात करें तो कौन कौन इसमें है? हमारे गृह मंत्री, हमारे सॉरी हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह हैं, हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी शामिल हैं। उसके बाद वित्त मंत्री और कॉरपोरेट मंत्रालयों की मंत्री हमारी निर्मला सीतारमण शामिल हैं। उसके बाद दोस्तों नरेंद्र सिंह तोमर जो हमारे कृषि मंत्री व किसान कल्याण मंत्री हैं, उनको भी इसमें सम्मिलित किया गया है। तो दोस्तों ये चार हमारे कैबिनेट मंत्री हैं जो इसमें सम्मिलित हैं पदेन सदस्यों में नीति आयोग के। उसके बाद कुछ अन्य सदस्यों की बात करें तो विशेष आमंत्रित सदस्यों में कौन-कौन है? तो विशेष आमंत्रित सदस्यों में दोस्तों सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री हमारे नितिन गडकरी जी हैं। उसके बाद दोस्तों सामाजिक न्याय व अधिकारिता मंत्री जो हमारे हैं थावरचंद गहलोत सम्मिलित हैं। उसके बाद दोस्तों रेल मंत्री में हमारे पीयूष गोयल इसमें सम्मिलित हैं।
उसके बाद दोस्तों राव इंद्रजीत सिंह जो हमारे सांख्यिकी मंत्री, सांख्यिकी व कार्य कार्यक्रम कार्यान्वयन राज्य मंत्री हैं, राव इंद्रजीत सिंह, इनको भी नीति आयोग के विशेष आमंत्रित सदस्यों में सम्मिलित किया गया है। तो इन सदस्यों के नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली इनसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं या अध्यक्ष पूछ लेगा तो अध्यक्ष तो सबको पता होता है, प्रधानमंत्री नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं। उपाध्यक्ष पूछा जा सकता है तो राजीव कुमार उपाध्यक्ष हैं। उसके बाद पूर्णकालिक सदस्यों के बारे में पूछा जा सकता है, पदेन सदस्यों के बारे में पूछा जा सकता है। तो उन सभी सदस्यों को दोस्तों मैंने यहाँ पे लिख दिया है, यहाँ पे प्रोवाइड करवा दिया है। आप एक एक करके इनका स्क्रीनशॉट भी ले लीजिएगा। यहाँ पे आप बैठते हैं पढ़ने, वहाँ पे स्क्रीनशॉट लेकर इसको चिपका दीजिएगा, तो बार बार देख देखते रहने से भी आपके दिमाग पे इन सदस्यों की मैपिंग बैठ जाएगी, जिससे आप एग्जाम में इनके बारे में अगर क्वेश्चन आए तो उन्हें कर सकते हैं। अगर हम बात करें तो सदस्यों के पुनर्गठन की बात हुई, नीति आयोग की बात करें अगर नीति आयोग के बारे में, तो नीति आयोग सबसे पहले इसका आपको फुल नेम पता होना चाहिए, national institution for transforming India. इसका जो गठन है दोस्तों नीति आयोग का किया गया था योजना आयोग के स्थान पर। कब किया गया था? योजना आयोग के स्थान पे इसका गठन किया गया था नीति आयोग का। कब दोस्तों? एक जनवरी वर्ष 2014 को। तो डेट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नीति आयोग का जो गठन है एक जनवरी वर्ष 2015 को दोस्तों योजना आयोग के स्थान पे इसका गठन किया गया था। उसके बाद कई कई एग्जामों में दोस्तों मैंने देखा है कि डायरेक्टली इसके फुल फॉर्म्स भी पूछे जाते हैं, तो फुल फॉर्म आपके लिए इंपॉर्टेंट है। National institution for transforming India NITI Aayog का फुल नेम है, आप इसे भी याद कर लीजिएगा। और इसकी स्थापना की डेट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, एक जनवरी वर्ष 2015। तो दोस्तों ये जो नीति आयोग है यह भारत का थिंक टैंक है। योजना का जो योजना बनाई जाती है उसके लिए जो भी क्रियाविधि होती है, उसके कार्यान्वयन की जो विधि होती है वह नीति आयोग के द्वारा ही तैयार की जाती है। तो आप इसे भी देख लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। यहाँ पे लिखा हुआ दोस्तों, इसके लिए रणनीतिक मसौदा बनाना और कार्य योजनाएं तैयार करना इसका मुख्य उद्देश्य है नीति आयोग का। उसके बाद दोस्तों केंद्र सरकार की नीति निर्धारण संस्था के रूप में नीति आयोग देश भर से सुझाव आमंत्रित करके जन भागीदारी एवं राज्य सरकारों की भागीदारी से नीतियां बनाने का काम करता है। तो ये नीति आयोग के मुख्य कार्य हैं। उसके बाद कुछ अन्य कार्यों की बात करें तो अगस्त 2014 को प्रधानमंत्री ने योजना आयोग को भंग करने की घोषणा की थी और उसके बाद योजना आयोग के भंग होने के साथ ही पंचवर्षीय योजनाओं का युग भी समाप्त हो गया था। तो दोस्तों अगस्त 2014 को योजना आयोग को श्री नरेंद्र मोदी जी हमारे उस टाइम प्रधानमंत्री थे, उनके द्वारा भंग कर दिया गया तथा भंग करने के बाद जो पंचवर्षीय योजनाएं चली आ रही थी उसी टाइम वो भी समाप्त हो गई। इसके बाद दोस्तों नीति आयोग का गठन कर दिया गया। योजना आयोग के बाद कब किया गया था? तो एक जनवरी वर्ष 2015 डेट आप याद रखिएगा। उसके बाद दोस्तों नीति आयोग की स्थापना के बाद योजना के अंतर्गत व्यय और गैर योजना अंतर्गत व्यय का अंतर समाप्त हो गया। अब केंद्र सरकार से राज्य सरकारों को धनराशि का हस्तांतरण केवल केंद्रीय वित्त आयोग की सिफारिश के आधार पर ही किया जाता है। तो ये कुछ जरूरी इंफॉर्मेशन है नीति आयोग के बारे में, इन्हें भी आप देख लीजिएगा। अगले पॉइंट्स की अगर हम बात करें तो नीति आयोग योजना आयोग की बात ही भारत सरकार के केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा सृजित एक निकाय है। क्या है दोस्तों, ये जो योजना नीति आयोग योजना आयोग की तरह ही यह भारत सरकार के केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा दोस्तों सृजित बनाया गया एक निकाय है। इस प्रकार यह न तो संवैधानिक है और न ही वैधानिक है। दूसरे शब्दों में कहें तो यह एक संविधानेतर इकाई होने के साथ ही एक गैर वैधानिक, जो संसद के किसी अधिनियम द्वारा अधिनियमित न हो, निकाय भी है। तो इससे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है दोस्तों कि नीति आयोग क्या है, एक संवैधानिक संस्था है, एक वैधानिक संस्था है या गैर वैधानिक संस्था है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नीति आयोग दोस्तों एक गैर वैधानिक संस्था है। गैर वैधानिक का मतलब क्या हो जाएगा? जो संसद के किसी अधिनियम द्वारा अधिनियमित ना हो, जो किसी अधिनियम को पारित करके बनाया ना गया हो, उसको गैर वैधानिक संस्था का नाम दिया जाता है। तो दोस्तों यह एक जो नीति आयोग है यह एक गैर वैधानिक संस्था है। इसका गठन किसके द्वारा किया गया था? तो केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा किया गया है। तो इससे डायरेक्टली एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ये सभी इंफॉर्मेशन आपको देनी थी जो आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए दोस्तों thank you, thanks for watching, thank you.